फेमस रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 13 में माहिरा शर्मा का गेम आप देख रहे हैं माहिरा बिग बॉस के घर में हैं और घर के बाहर उन्ही के घर पे खुलासे हो रहे हैं जी हां सीजन 13 में माहिरा के मसले कब तक सुलजेंगे नहीं पता लेकिन फिलाल माहिरा की ममी ने माहिरा के घर के अंदर की खास तस्वीरों को शेयर किया है और साथ ही माहिरा शर्मा के बारे में काफी कुछ बताया है माहिरा शर्मा के मुंबई में घर पर पहुँचें और वहाँ पर उनकी ममी ने मीटिया को एक-एक कोने से रूबरू करवाया तस्वीरों को आप इस वक्त हमारी रिपोर्ट में देख रहे हैं माहिरा की ममी बताती है कि वो अपने दिन की शिर्वात पूजा के साथ करती है माहिरा को मंदिर सजाना बहुत पसंद है मौका पाते ही भगवान के भजन में वो लग जाती है सानिया शर्मा जो माहिरा की ममी है वो अपनी बेटी की तस्वीरों का कोलाज दिखाती हुई कहती है मैं और माहिरा दोनों ही सल्मान खान के बहुत बड़े फैन है ये कोलाज मैंने माहिरा के लिए सर्प्राइस के तौर पर बना रखा है जब वो आकर घर में देखेंगी सल्मान खान के साथ अपनी फोटोस देखकर बहुत खुश हो जाएंगी यूँ तो हमने कई सर्प्राइस प्लाज किये हैं लेकिन ये कोलाज काफी स्पेशल है बिग बॉस के घर के अंदर माहिरा ने खाना बनाना सीख लिया है शो में जाने से पहले वो अच्छी कोक नहीं थी जिस पर उनकी ममी किचन दिखाती हुई कहती है कि मेरी बेटी को बेसिक कोकिंग आती है हाला कि मुझे उमीद है घर से बाहर आने के बाद वो हमें अच्छी दिशस बना कर खिलाएगी वो कॉफी बहुत अच्छी बनाती है किचन में ज्यादा तर सिर्फ कॉफी बनाने के लिए ही कदम रखती थी लेकिन अब सारा कान कर लेती है माहिरा के बेडरूम को दिखा कर उनकी ममी ने कहा घर का सबसे अच्छा कोना माहिरा का बेडरूम ही है माहिरा का बेडरूम हमेशा सजा रहता है जब वो बिग बॉस के घर में गई तो ये कमरा काफी सूना हो गया मैं भी इस रूम में ज्यादा नहीं आती क्योंकि मैं काफी इमोशनल हो जाती हूँ घर आते ही माहिरा सबसे पहले अपना बेडरूम ही देखने बारी है बता दे आपको माहिरा को पेट्स पहुत पसंद है उनके पास दो बिलिया है जिनकी तस्वीरे वो बिग बॉस 13 में साथ लेकर गई है पांच साल से ये बिलिया माहिरा के साथ है और माहिरा इन बिलियों से इमोशनली बहुत ज्यादा अटैच है तो फिलहाद ये तस्वीरे और माहिरा शर्मा के घर से जुड़ी ये बाते जो उनकी ममी ने मीजिया को बताई हैं काफी ज्यादा चर्चे बतोर रही है नेक्स्ट नाइन न्यूस से मेगा की रिपोर्ट